क्वेश्चन है आपके दिसंबर 2023 ऑपरेशन मैनेजमेंट के पेपर का फोर का बी पार्ट है। उसमें क्या है, ये Queuing Model का है। बट इस क्वेश्चन को अगर आपको Queuing Model नहीं समझ में आ रहा तो मेरे चैनल पर एक Queuing Model का आपको बिल्कुल रिवीजन दिया हुआ है, आप पहले उसको सुन लो तो ये आपको समझ आ जाएगा। तो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कैसा क्वेश्चन जो है आपको आता है, कितना टफ आता है। देखिए क्वेश्चन क्या है कि Ragon B and company has a single machinist in a repair shop. अच्छा, एक ही जो है मशीनिस्ट है शॉप पर, रिपेयर शॉप पर। He works eight hour a day, eight hours जो है काम करता है। On an average four machines break each day. ये क्या दिया हुआ है कि फोर मशीन्स जो है, फोर मशीन जो है वो, अ, ब्रेक होती है, मतलब रिपेयर के लिए आती है। तो आपने अराइवल रेट और सर्विस रेट निकालते हैं। अराइवल रेट मतलब कि आपने क्या निकालना है, लैम्डा निकालना है, और सर्विस रेट आपने म्यू निकालना है। तो यहाँ पर लैम्डा कितना है आपका, अ, फोर मशीन्स है बट एट आवर्स के लिए। कितने के लिए, एट आवर्स के लिए। आगे थोड़ा सा पढ़िए, it takes on an average one hour to repair a machine. अच्छा, सर्विस रेट क्या है, सर्विस रेट है कि वो वन मशीन को रिपेयर करता है वन आवर में। अब सर्विस रेट वन आवर का है लेकिन अराइवल रेट एट आवर्स का है। या तो दोनों को एट पर लेके जाओ या दोनों को वन पर लेके आओ। मीन्स अगर मेरा सर्विस रेट जो है वो वन मशीन पर आवर है तो आपने अराइवल रेट या रिपेयर रेट भी वन आवर का निकालना है। तो फोर मशीन जो है, फोर मशीन जो है वो एट आवर्स में जो है आपकी क्या होती है, सर्विस होती है। तो वन आवर में कितनी होंगी, तो ये कितना आ जाएगा, पॉइंट फिफ्टी पर आवर। तो ये आप एक बार देख लीजिए आपका कितना आ रहा है, आपने फोर डिवाइडेड बाय एट कर देना है तो पॉइंट फिफ्टी पर आवर आपका आ जाएगा। तो हमारे पास दोनों आगे सर्विस रेट भी आ गया और हमारे पास अराइवल रेट भी आ गया। अब देखो उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, कहता identify the expected number of machine on a repair shop. Means कितनी जो है रिपेयर शॉप पर मशीन जो है वो रिपेयर के लिए होंगी। तो वो एवरेज नंबर ऑफ मशीन्स पूछ रहा है आपको। रिपेयर शॉप मतलब पूरी शॉप पे, पूरे सिस्टम में, मीन्स आपको एलएस पूछा जा रहा है यहाँ पर, राइट। तो एलएस का हमारा फॉर्मूला क्या होता है, लैम, अ, आपने लैम्डा म्यू माइनस लैम्डा, तो ये तो हमने निकाल ही लिया है, बस वैल्यू तो पुट करनी है हमने। देखो हमने वैल्यू पुट की तो ये हमारा अराउंड यहाँ पर आ गया पॉइंट फिफ्टी और one minus point fifty, point fifty और पॉइंट फिफ्टी को हमने क्या कर दिया, क्रॉस कर दिया, तो ये वन आ गया। कितनी मशीन्स होती है, वन, राइट, निकल गया। बस फॉर्मूला याद होने चाहिए आपको।
सेकंड क्या पूछ रहा है, determine the expected number of machine in the shop on which machinist has not started to work. मतलब वो बताइए जिसमें काम नहीं हो रहा, मतलब वो मशीन जो सर्विस ले ही नहीं रही, तो वो वेटिंग टाइम किसका, सॉरी नंबर ऑफ मशीन कौन सी पूछ रहा है, जो क्यू में है, सिस्टम पूरे सिस्टम में नहीं, तो वो क्या पूछ रहा है आपको, एल क्यू पूछ रहा है। तो एल क्यू का फॉर्मूला क्या होता है, एल क्यू का फॉर्मूला हमारा होता है lambda square mu mu minus lambda, ठीक है। वैल्यू पुट करके आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। फिर आपको पूछ रहा है assess the average down time per machine, means आपका डाउन टाइम पर मशीन कितना है, मतलब कितनी देर उसको टाइम लगता है रिपेयर्स होने के लिए, या जब तक वो रिपेयर में, जब रिपेयर के लिए वेट कर रही है और जितना टाइम उससे रिपेयर हो रहा है, मीन्स वो पूछ रहा है टोटल वेटिंग टाइम, मीन्स वो पूछ रहा है वेटिंग टाइम ऑफ सिस्टम, तो डब्ल्यू एस का फॉर्मूला लगाना है। फिर आपको पूछ रहा है the average time a machine waits for service would be how much, मतलब जब ये पूछ रहा है कि कितनी देर वो क्यू में खड़ी रहती है, तो यहाँ पर डब्ल्यू क्यू पूछ रहा है। तो डब्ल्यू एस और डब्ल्यू क्यू का फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ लिख लेते हैं। डब्ल्यू एस का हमारा फॉर्मूला होता है वन म्यू माइनस लैम्डा, और डब्ल्यू क्यू का क्या होता है, lambda mu minus mu minus lambda. तो ये हो गया one divided by one point fifty, answer निकाल लो आप। और ये हो गया हमारा around point fifty, point fifty one minus point fifty, तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आंसर आप क्रॉस चेक कर सकते हो, जो भी मैंने आपको बताया है ये आंसर आप यहाँ से क्रॉस चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको आंसर दिए हुए देखिए, ये फोर्थ के बी पार्ट के ये आपको आंसर दिए हुए हैं दिसंबर 2023 के, ठीक है। पहले का answer, second, third, fourth, right. तो ये आंसर आपने निकाल के देखते हैं। मैंने आपको सिर्फ ये समझाया कि आपने इसको इंटरप्रेट कैसे करना है, कि क्या पूछ रहा है आपसे। बाकी Queuing Model में जो है आपको रिवीजन में सब बता रखा है कि फॉर्मूला जो है कैसे हमने याद रखने हैं। Okay, bye.